तो आज मैं आपको चटपड़ा चिकन बनाने का बिल्कुल अलग और निया तरीका बताऊंगा इस तरह से आपे चिकन बनाएंगे ना बहुत ही टेस्टी सॉफ्ट वा जूसी बनेगा इसको बनाने के लिए ना आपको ज्यादा मसालों की जूरूट पड़ेगी ना ही घटाऊंगे बड़े पीज करते हैं वो पकने में टाइम जा ले लेते हैं इसके पुल्प आपने चिकन को मेरिनेट करना एक चुछटा चमजा आप इसमें नमक एड़ के तको आधा चमजाने इसमें त्यूर्प भौडριओं करने के लिए एक चमजापने इसमें धनियां प में मिट मसाला है तो मीट मसाला डाल सकते हैं एक बड़े चमछ essमें अदर्क लसुन का पेष्ट एड करना है और एक वे नलते अगर आपके अधरक रसुन का पेश्ट ना हो अधरक और लसुन को कूट के भी डाल सकते हैं तो एक निवो का रस्पी मैं इसमें निचोड दिया है अच्छी तरह से चिकन को मिर्च मसालों के साथ अपने मिक्स कर लेना है चिकन को पहले मिर्च मसालों के साथ मैरिनेट करने स इसको फ्रीज में रखती है यह बाहर भी रख सकते हैं दिनी दिर तक आप इसको तो देखिए 20 मिन तक चिकन को मैंने मेरिनेशन में रखा था अपके टाइम हो एक से दो घंटे तक भी छोड़ सकते हैं इसी मेरिनेशन के अंदर आप इसके बद आपने कडाही लेनी है उसमें ऑईल एड कीचे कम सम 3-4 बड़े चमच आपने इसमें ऑईल एड करना है क्योंकि अभी हम चिकन को फ्राई करेंगे यहां पर तो देखिए ओल जैसे आपका हलका सा गर्म हो जाएगा चिकन के जो पीस्ते देना आपने कडाही में इस तरह से थोड़े दूर दूर रखते न पकाने के लिए हाई फ्लाम में पका लेंगे और यहां पर कलरा चुका है पल्टे या चिम्ते की साथ से आप इसको ना दूसरी साइट को पल्टी कर दीशे तो सारे पीसी देखिए मैं ने पल्टी कर दीए फिर से आप उपर से कवर करेंशे और अब अब आपने गैस की फ् क leverageEm अब मसाले जो है ना थोड़ी आपने पका भी लेने यहां पे और तोडिदी दर आप झिकन रड़ी ना भुनाई कर लिखे ए जलना कर दिया ज़्यव कर दिए तो तेज गईस में पकाना है ज़्याता यहां अब आपने पार जौन षरॉड जाते हैं तो यहां प्याज लेने एक टमाटर का यूज कीजेगा बस इससे यदा प्याज टमाटर आपको नहीं चीहोंगे प्याज को आपने लंबा-लंबा स्लाइस काट लेना है इसके साथ में दो से तीन आप इसमें हरी मिर्श भी हैड कर देशे अब गैस की विलेम आपने ना हाई करनी है एक इस चिकन को बनाने की खाजिती है इसको बनाने के लिए पानी के यूज बिल्कुल नहीं करेंगे जो चिकन के अंदर मौश्टर एगा उसी से पकाएंगे और साथ में इसमें प्याज का यूज किया ना वो चिकन को जलने से बचाएगा और इसमें सौफटनेस रखेगा तो चाइड कर देशे और एक बड़ा चमच आपने इसमें डार्क स्वेसास आइड करनी है स्वेसास ना हो स्कीप कर सकते हैं बड़ है तो जुरूर डालेगा बहुत बड़िया टेस्ट आएगा इस चिकन को बनाने में और कलर भी अच्छाएगा टमाटरों को आपने अच्छी लो फ्लेम में पकाएंगे चिकन अंदर तर पकेगा बहुत यह सॉफ्टा जूसी बनेगा तेज गैस में पकाएंगे मौश्टर खतम हो जाएगा चिकन अच्छे नहीं पक पाएगा तो के देखिए मुझे 10 मिनट हो चुके हैं चिकन को पकाते हुए टोटल मुझे पीस से 22 चिकन को पकाते हुए और चोटे पीसिज की होंगे इतनी देर में सारे पीसिज बख जाते हैं अब बहुत सारे कुमेंट्स आते हैं ब्रेस्ट के पीसिज होते हैं हार्ड हो जाते हैं जब हम चिकन के ब्रेस्ट के पीसिज को ओबर कुक करते हैं तब वो हार्ड होते हैं ला छोड़ दीजिए तक कि मसालों का अच्छा टेस्ट चिकन के अंदर तक चाहे और इसके बदाब इसको गरमा गरम सर्व कर देशिए देखिए कि तुम सॉफ्ट और जूसी चिकन आपका बनके त्यार हो जाएगा तो फ्रेंस वीडियो अच्छा लगों का लाइक शेयर कमेंट जुरूर कीशेगा ओके फ्रेंस थेंक्यू